ओम शांति। आज भाग्य विधाता बाप अपने श्रेष्ठ भाग्यवान बच्चों से मिलन मनाने के लिए आए और अपने बच्चों की श्रेष्ठ भाग्य की रेखाओं को देखा और साथ ही साथ संगम युग की प्राप्तियों की प्रारब्ध का अनुभव करने और महादानी और महासहयोगी बनने की शिक्षा भी दी। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 31 दिसंबर 2023 के बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को। किस अंग में कौन सी भाग्य रेखा बाबा ने देखी? मस्तक में चमकती हुई ज्योति, नयनों में स्नेह और शक्ति, मुख में मधुर श्रेष्ठ वाणी, होठों में रूहानी मुस्कान, रूहानी खुशी, हृदय में दिलाराम के लव में लवलीन, हाथ में सर्व खजानों से संपन्न, पाँव में हर कदम में पदम की प्राप्ति की रेखा। भाग्य रेखा को खींचने की विधि क्या है? पुरुषार्थ श्रेष्ठ कर्म। अभी के तकदीर की लकीर सारे अभी के तकदीर की लकीर सारे कल्प में श्रेष्ठ कैसे बनाती है? 21 जन्म सदा संपन्न और खुशी। अभी के तकदीर की लकीर सारे कल्प में श्रेष्ठ कैसे बनाती है? 21 जन्म सदा संपन्न और सुखी रहने की रेखा चलती, द्वापर कलयुग में पूज्य बनने की रेखा श्रेष्ठ रहती। इस समय के भाग्य की रेखा सारा कल्प सदा साथ क्यों चलती है? क्योंकि अविनाशी बाप की अविनाशी रेखा है। अभी की कौन सी प्रारब्ध भविष्य में स्वतः प्राप्त होती है? सर्वशक्ति संपन्न, सर्वज्ञान संपन्न, सर्वविघ्न विनाशक मूर्त। अब थोड़े समय के लिए क्या बनना है? पुरुषार्थ के प्रारब्ध स्वरूप। लेने की भावनाएं खत्म कर अब मुझे क्या करना है? वाइब्रेशन देना है, रहम दिल बनना है, गुणों का सहयोग देना है, एक बाप से ही लेना है, फ्राक दिल बन देना है। किसको क्या कहा जाता है? रहम दिल बन अपने गुणों का, अपनी शक्तियों का सहयोग देने वाले को मास्टर रहम दिल महादाता, ब्रह्मा बाप के साथ स्थापना के कार्य के निमित्त आत्मा को ब्राह्मण। हम कौन हैं? रहम दिल, कर्मयोगी, वानप्रस्थी, विजयी रत्न, मास्टर दाता, श्रेष्ठ भाग्यवान, महासहयोगी, विश्व कल्याणकारी।
आज बाप दादा ने हम बच्चों को कौन सी शिक्षा समझानी दी? अभी बचपन की बातें समाप्त करो, अभी से प्रारब्ध स्वरूप में स्थित रहो, छोटी छोटी बातों को छोड़ो, अब ऊंचे जाओ। अभी पुरुषार्थ स्वतः चले, मेहनत वाला पुरुषार्थ नहीं। ब्राह्मण आत्माओं को दान नहीं करो, लेकिन सहयोग दो। बाप से लेते रहो, आत्माओं से लेने की भावना नहीं रखो। बाकी रहे हुए समय में प्रारब्ध स्वरूप का विशेष अनुभव करो। वाणी और संबंध संपर्क के साथ मनसा सेवा का अभ्यास साथ साथ बढ़ाओ। अभी पुरुषार्थ कर रहा हूँ, पुरुषार्थ हो जाएगा, करके दिखाएंगे, ये शब्द समाप्त हो। पुराने संस्कारों की रेखाएं व पुरानी बातों के स्मृति की रेखाएं इमर्ज ना हो, मर्ज हों। महान दाता बन, बेहद के दाता बन, वर्ल्ड के गोले पर खड़े हो, बेहद की सेवा में वाइब्रेशन फैलाओ। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। दाता विदाता भाग्य विधाता ने हम बच्चों को अपने समान बनाया है, तो अब हमारा कर्तव्य है कि हमें अनजान आत्माओं के प्रति महादानी और ब्राह्मण आत्माओं के प्रति महासहयोगी बनना है। और भाग्य विधाता बाप ने हम आत्माओं को अपने पुरुषार्थ और श्रेष्ठ कर्मों की कलम से अपना श्रेष्ठ भाग्य लिखने का जो सुनहरा मौका दिया है, इस समय का हम अवश्य ही लाभ उठाएंगे और वर्तमान समय प्रारब्ध का अनुभव करते हुए उसी आधार पर भविष्य में भी प्रारब्ध का आनंद लेंगे। ओम शांति।